इस वक्त की बड़ी खबर Atiq Ahmed को लेकर है। उसके खिलाफ कानूनी शिकंजा लगातार कसता हुआ चला जा रहा है। अब उस पर UAPA के तहत मामला दर्ज हो सकता है। ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। UAPA के तहत मामला दर्ज हो सकता है Atiq Ahmed के ऊपर। खबरों के मुताबिक यूपी एटीएस ने अतीक से मिली जानकारी के आधार पर यह मामला दर्ज करने का फैसला किया है। कहा जा रहा है कि अतीक ने ISI और पाकिस्तान के आतंकी संगठनों से संबंध होने की बात कबूल ली है। एटीएस का फोकस पाकिस्तान से हथियार खरीदने और ISI से अतीक के संबंधों पर है, जिसके बारे में वो और ज्यादा जानकारी इकट्ठा करना चाहती है। इसी वजह से अब UAPA के तहत मामला दर्ज हो सकता है Atiq Ahmed के ऊपर। पहले से ही इस माफिया डॉन की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं और अब पाकिस्तान से उसके लिंक को लेकर यह बड़ी खबर इस वक्त की जो नजर आ रही है। अतीक पर दर्ज हो सकता है UAPA के तहत मामला। आपको बता दें, Atiq Ahmed को Sabartami Jail से लेकर आया गया प्रयागराज। प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड मामले में पूछताछ पुलिस लगातार कर रही है। कोर्ट में पेशी के बाद पुलिस रिमांड पर है Atiq Ahmed, उसका भाई अशरफ, उसका बेटा असद एनकाउंटर में मार गिराया गया है। लेकिन इन सब के बीच पाकिस्तान से रिश्तों को लेकर, पाकिस्तान से हथियारों की खरीद को लेकर UAPA के तहत मामला दर्ज हो सकता है इस माफिया डॉन पर। अतीक पर लगातार शिकंजा कस रहा है, लेकिन उसकी अकड़ कम होती हुई नजर नहीं आ रही है। उसका बेटा असद आज दफना दिया गया, फिर भी वो गुरूर में है। वो पुलिस को बरगलाने की कोशिश कर रहा है।
अपना शेर दिल बेटा गवा दिया, फिर भी अकड़ नहीं गई। जिस बेटे पर नाज था वो मिट्टी में दफन हो गया, फिर भी अतीक का घमंड नहीं टूटा। उसे किए की सजा मिल रही है, फिर भी उसके तेवर नरम नहीं पड़े। आज ना बेटे का जनाजा देख पाया, ना उसका हिस्सा बन पाया और ना ही उस आखिरी याद को संजो पाया Atiq Ahmed. फिर भी वो घमंड से चूर है। वो एक तरफ एनकाउंटर में मारे गए बेटे के नाम में डूबा है, तो दूसरी ओर पुलिस वालों के सवालों का सीधा मुंह जवाब देने तक मुनासिब नहीं समझ रहा। उसकी अकड़ ऐसी है कि UP Police सवाल पूछ रही है और वो हर सवाल के जवाब में पुलिस से ही सवाल कर रहा है।
पुलिस से पूछताछ में अतीक सीधे मुंह कोई जवाब नहीं दे रहा। जब पुलिस ने उसकी बातचीत को लेकर के सवाल किया तो असद के सवाल के साथ साथ अतीक ने कहा कि वो मोबाइल लेकर के आओ, तब मैं बताऊंगा कि क्या बात होती थी, मेरी कोई बात नहीं होती थी, मैं तो जेल में था। इसके अलावा अपने कैशियर और तमाम लाला से जिस तरीके की बरामदगी उस पर भी सिरे से नकारते हुए उसने कहा कि अदालत में बोलूंगा, लेकिन मेरा कोई भी इन मामलों से संबंध नहीं है।
कोर्ट से कस्टडी मिलने के बाद अतीक और अशरफ से पुलिस लगातार सवाल जवाब कर रही है। aajtak संवाददाता अभिषेक मिश्रा ने कुछ सवालों का जिक्र किया। कई ऐसे सवाल हैं जिसके जवाब में अतीक और अशरफ एक ही राग दोहरा रहे हैं कि वो जेल में थे, उन्हें कुछ जानकारी नहीं है। अतीक और अशरफ भले ही खामोश रहे, लेकिन उन पर लगातार खुलासे हो रहे हैं।
सामने आ रहा है कि असद के चाचा की होशियारी ही उसकी मौत की वजह बनी। अशरफ ने पुलिस से वादा किया था कि वो 3 शूटरों को उनके हवाले कर देगा। उमेश पाल अपहरण कांड में पेशी से पहले अशरफ ने ये वादा किया, लेकिन बरी होते ही वो अपने वादे से मुकर गया। पुलिस को चकमा देकर वो असद और अन्य शूटर को बचाने लगा। एसटीएफ ने शूटरों को खोजने में पूरी ताकत झोंक दी। तभी असद और गुलाम के झांसी में छिपे होने की खबर लगी। अशरफ की साजिश झांसी में ही अतीक के काफिले पर हमला करने की थी, ताकि पुलिस में दहशत पैदा हो सके। लेकिन यही उसने सबसे बड़ी गलती कर दी। उसका जो नतीजा हुआ वो सभी के सामने। असद और गुलाम मिट्टी में मिल चुके हैं। उमेश पाल हत्याकांड के बाद से प्रशासन का शिकंजा कसता जा रहा है। अब खबर है कि अतीक पर UAPA के तहत केस दर्ज हो सकता है। यूपी एटीएस ने आतंकी संगठनों और ISI से संबंधों पर लंबी पूछताछ की है। अतीक ने ISI और लश्कर ए तैयबा से संबंध स्वीकारे। प्रयागराज से कुमार अभिषेक, समर्थ श्रीवास्तव, अरविंद ओझा और अभिषेक मिश्रा के साथ आज तक ब्यूरो।